हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? कमेंट करके बताओ कि आप लोगों की पढ़ाई घर पे कैसी चल रही है, आपको कॉलेज की याद तो नहीं आ रही है? और अपने कॉलेज का नाम भी आप लोग लिख सकते हैं कि आप कौन-कौन से कॉलेज से हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अ, अपना जो सब्जेक्ट है Fundamentals of Mechanical Engineering, इसके लिए हमने एक स्पेशल न्यूमेरिकल के लिए, पर्टिकुलरली न्यूमेरिकल के लिए एक वीडियो लेक्चर सीरीज चलाई हुई है, जिसका आज हमारा अ, इस सीरीज़ का हमारा आज ये फोर्थ लेक्चर है, फोर्थ वीडियो है। जो हमारा लेक्चर वन था, जो फर्स्ट वाली वीडियो थी इस सीरीज़ की, उसमें हम लोगों ने यूनिट वन के फाइव इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम डिस्कस किए थे। और सेकंड वाली वीडियो में लेक्चर टू में हम लोगों ने यूनिट टू के इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल डिस्कस किए। और लास्ट जो वीडियो थी हमारी, थर्ड वाला जो लेक्चर था, उसमें हम लोगों ने यूनिट थ्री के टॉपिक है फ्लूइड प्रॉपर्टीज, वहाँ से हमने दो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल डिस्कस किए। और आज जो है हमारा जो फोर्थ लेक्चर है आज जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसमें हम यूनिट थ्री को ही कंटिन्यू कर रहे हैं अभी। और यूनिट थ्री से आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Pascal's Law, इस Pascal's Law का स्टेटमेंट देखेंगे और एक इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल भी यहाँ से हम लोग डिस्कस करेंगे। ये अपना न्यूमेरिकल है। इस न्यूमेरिकल को करने के बाद कोई भी अगर न्यूमेरिकल आता है Pascal's Law से तो वो आप आराम से डील कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, और इससे पहले न्यूमेरिकल से पहले हम थोड़ा समझ लेते हैं Pascal's Law का स्टेटमेंट, किस तरह से Pascal's Law काम करता है और ये कहाँ पर वैलिड होता है। लास्ट टाइम यहाँ से टू मार्क्स में क्वेश्चन आया था थ्योरी का। क्वेश्चन ये था कि स्टेट द Pascal's Law. कितने मार्क्स में आया था ये? टू मार्क्स में आया था लास्ट टाइम यूनिवर्सिटी एग्जाम में। तो पहले हम Pascal's Law का स्टेटमेंट समझ लेते हैं डायग्राम की हेल्प से। पहली बात तो आप ये समझिए कि जो Pascal's Law है ये तभी वैलिड रहता है जहां पर जो कंटेनर है, जो वेसल है, जो पाइप है, जो बर्तन है, वो कैसा होना चाहिए? सील्ड होना चाहिए। वो क्या नहीं होना चाहिए? लीकेज नहीं होना चाहिए। जैसे डॉक्टर की सिरिंज होती है ना, उसमें अंदर जो दवाई भरी रहती है तो उसके अंदर एक सिलेंडर, सिलेंडर होता है, सिलेंडर के अंदर जो पिस्टन रेसिप्रोकेट करता है वहां पर कोई लीकेज नहीं होते हैं। जैसा कि आप डायग्राम में फोकस कीजिए, यहाँ पर ये कोई एक you know sealed container है इस तरह से, ये जो मैं अभी हाईलाइट कर रहा हूँ यहाँ पे, और इसके अंदर क्या भरा हुआ है? लिक्विड भरा हुआ है, है ना। क्या भरा हुआ है इसके अंदर? फ्लूइड भरा हुआ है, और वो फ्लूइड जो है वो लिक्विड है, गैस नहीं होगा। गैस नहीं होगा क्योंकि गैस तो कंप्रेस हो जाती है, लिक्विड होगा यहाँ पे। और लिक्विड में भी इन जनरल क्या होता है? ऑयल होता है। तो इसके अंदर क्या भरा हुआ है? ये ऑयल भरा हुआ है। यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये भरा हुआ है इसके अंदर ऑयल। अब इस कंटेनर के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे दो पिस्टन लगे हुए हैं। एक ये वाला पिस्टन है, छोटा सा पिस्टन है, मैं इसको डिफरेंट कलर से दिखा देता हूँ यहाँ पे, है ना, कोई और कलर हम यूज कर लेते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे ग्रीन कलर यूज कर लेते हैं। तो एक पिस्टन तो ये वाला हो जाएगा, है ना, बड़े वाला पिस्टन, दिस वन, राइट। इसका मान लीजिए एरिया कितना है, ए टू है। और एक पिस्टन आपका ये वाला हो गया, छोटे वाला पिस्टन, जिसका एरिया कितना है, ए वन है। ओके, अब आप यहाँ पर देख रहे हैं जो एरिया है ए टू है, बड़े वाला जो पिस्टन उसका एरिया कितना है, ए वन से काफी ज्यादा है, छोटे वाले जो छोटे वाला पिस्टन है, छोटे वाला जो प्लंजर है वहां से ज्यादा है।
अब क्या कहा था पास्कल लॉ ने, पास्कल साहब का स्टेटमेंट क्या है, क्योंकि यहाँ पर क्या भरा हुआ है, जो लिक्विड भरा हुआ है, इन्होंने ये कहा था पास्कल लॉ ने कि in a fluid at rest, जब फ्लूइड रेस्ट में रहता है तो इंटेंसिटी ऑफ प्रेशर, प्रेशर की जो इंटेंसिटी है that is same in all the directions, her direction में क्या होती है, सेम होती है। देखो यहाँ पर जो लिक्विड भरा हुआ है, यहाँ पे ऑयल भरा हुआ है, यहाँ पर जो छोटे वाला पिस्टन है जिसका एरिया हमने ए वन मान रखा है, यहाँ पर कितना प्रेशर लग रहा है, पी वन, कितना प्रेशर लग रहा है, पी वन। और जो बड़े वाला पिस्टन है जिसका एरिया हमने ए टू मान रखा है, वहां पर कितना प्रेशर लग रहा है, पी टू। पास्कल लॉ के हिसाब से पी वन और पी टू दोनों बराबर होने चाहिए। कह रहा है intensity of pressure is same in all the direction, मतलब जो पी टू की वैल्यू है वो पी वन के क्या होगी, बराबर होगी। और प्रेशर क्या होता है आप सभी जानते हैं, force upon area, force upon area. अब मान लो जो बड़े वाला पिस्टन है यहाँ पर कितना फोर्स है, कितना लोड इसके ऊपर रखा हुआ है, मान लीजिए एफ टू, कितना फोर्स है यहाँ पर एफ टू, एरिया इसका ए टू था, फोर्स इसका हमने मान लिया एफ टू, और जो छोटे वाला पिस्टन है इसका एरिया ए वन था, तो हमने इसका फोर्स मान लिया एफ वन। यहाँ पर कितना फोर्स अप्लाई करेगा ये, एफ वन। तो इस हिसाब से जो प्रेशर है, प्रेशर क्या होता है, एफ अपॉन ए, तो पी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एफ अपॉन ए, यानी कि F two upon A two, that is equal to P one. P one कितना है, F one upon A one, F one upon A one, right. तो ये है हमारा क्या, पास्कल लॉ। एप्लीकेशन कहाँ पर है पास्कल लॉ के, hydraulic lift, hydraulic jack, hydraulic brakes, hydraulic pump. भाई आप लोग एक बात बताओ, अपनी कार को वॉश कराने जाते हो गैराज पे, वहां पर भी तो पास्कल लॉ का, पास्कल लॉ का ही एप्लीकेशन है। एक जो आपकी जेसीबी होती है वहां पर भी पास्कल लॉ का एप्लीकेशन है। जो आपकी कार होती है, आप है ना गैराज पे गए तो आपकी कार यहाँ पर जो, जो बड़े वाला जो पिस्टन होता है वहां पर आपकी कार इस तरह से हम रख देते हैं कार को, लाइक दिस, है ना, और इसको हम उप-, आ, इसको जो है मान लीजिए मैंने ये कार बना दी इस तरह से, तो कार का वेट कितना है यहाँ पर जो हमने मान रखा था अभी, मान लीजिए एफ टू है, या कि ये लोड है कार का एफ टू ऐसे मान लीजिए। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, कार आपने बड़े वाले पिस्टन पे रख दी है, अब जो छोटे वाला पिस्टन है हम वहां से थोड़ा सा फोर्स लगाएंगे नीचे की तरफ, मान लीजिए कितना फोर्स लगाया एफ वन, जैसे ये थोड़ा सा नीचे जाएगा तो ये जो, अ, पिस्टन है ये ऊपर मूव करेगा, यानी कि जो कार है ये ऊपर की तरफ लिफ्ट हो जाएगी। इसमें जो भी काम करना है आप इजीली इसके नीचे से काम कर सकते हैं। तो जो पास्कल लॉ है इसकी ब्यूटी क्या है, what is the beauty of Pascal law, कि भाई यहाँ पर हम बहुत थोड़ा सा फोर्स लगाते हैं और ज़्यादा फोर्स या ज़्यादा लोड को हम लिफ्ट कर पाते हैं। फोर्स हमने थोड़ा सा लगाया और ज़्यादा लोड को हम लिफ्ट कर पाए। जैसे आपने यहाँ पर लगाया केवल 50 न्यूटन और आपने यहाँ पर पता लगा 7000, 10,000 का जो है न्यूटन का जो लोड है उसको इजीली लिफ्ट कर लिया। ठीक है, तो ये फॉर्मूला हम याद रखेंगे Pascal's Law के लिए, है ना, कि F one upon A one is equal to F two upon A two, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो F two upon A one is equal to A two upon A one. चलिए Pascal's Law का इस्तेमाल करते हैं, एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं। अगर थ्योरी आती है Pascal's Law के ऊपर तो आप ये डायग्राम बना करके समझा सकते हैं। चलिए न्यूमेरिकल समझ लेते हैं। न्यूमेरिकल में क्या कह रहा है, कह रहा है कि two pistons of hydraulic lift, एक हाइड्रोलिक लिफ्ट है, दो पिस्टन उसमें हैं, जैसे यहाँ भी थे, यहाँ पर एक बड़ा पिस्टन था और एक छोटा पिस्टन था। तो एक हाइड्रोलिक लिफ्ट है जिसके अंदर क्या है, दो पिस्टन है। टू, देखो पढ़ो एक बार फिर से जरा इसको, two pistons of hydraulic lift have the diameters of 60 centimetre and 5 centimetre. दोनों पिस्टन के डायमीटर्स आपको दे रखे हैं। What is the load lifted by the large piston when 50 newton is placed on the smaller piston. भाई दो पिस्टन है, एक डायग्राम बना दूं फिर से, एक सिंपल सा डायग्राम आप भी बना सकते हैं, आपको एग्जाम में इस तरह का आप डायग्राम बना करके आइएगा, है ना, लाइक दिस। ऐसे आपने क्या करा, इस तरह से बना लिया, लाइक दिस, ओके। इस तरह से एक बड़ा पिस्टन है, दो पिस्टन है ना, एक इसमें यही खासियत रहती है, आपको एक एक बड़ा पिस्टन यूज करना है, इसमें एक छोटा पिस्टन यूज करना है Pascal's Law के लिए। तो यहाँ पर मैं एक बड़ा पिस्टन दिखा देता हूँ और एक छोटा पिस्टन बना देता हूँ। ये हो गया यहाँ पर बड़े वाला पिस्टन, ये हो गया आपका बड़े वाला पिस्टन, इस तरह से लाइक दिस, ओके। इसका डायमीटर मान लीजिए कितना है बच्चे, डी टू है। डायमीटर कितना है इसका, डी टू है। और इसके ऊपर अभी देखते हैं दोबारा, पहले छोटा वाला पिस्टन बना लेते हैं। यहाँ पर हो गया ये आपका छोटा पिस्टन, इस तरह से छोटा पिस्टन हो गया यहाँ पर। इसका जो डायमीटर कितना होगा, मान लीजिए डी वन, इसका डायमीटर हो गया डी वन। और इसके अंदर क्या भरा हुआ है, इसके अंदर जो भरा हुआ है वो लिक्विड भरा हुआ है और ये सील्ड होगा एकदम, है ना, कोई लीकेज यहाँ पर नहीं होंगे, कोई लीकेज यहाँ पर नहीं होंगे। अब दोबारा पढ़ो जरा प्रॉब्लम स्टेटमेंट को। कह रहा है two pistons of hydraulic lift have dimensions of 60 centimetre and 5 centimetre, यानी कि डायमीटर लिख लेते हैं यहाँ पर, नोट कर लेते हैं कि डी वन की वैल्यू कितनी दे रखी है, छोटा जो पिस्टन है उसका डायमीटर कितना है, 5 सेंटीमीटर है। जो बड़े वाला पिस्टन है इसका डायमीटर कितना है, that is equal to 60 centimetre. आगे देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन के अंदर, what is the load lifted by the larger piston. ये जो लार्जर पिस्टन है, मान लो इसके ऊपर कितना लोड रखा हुआ है, लार्जर पिस्टन के ऊपर कितना लोड है, डब्लू कह लीजिए, या हम मान करके चलते हैं कि जो डब्लू है इसके ऊपर जो लोड रखा हुआ है ये कितना फोर्स है यहाँ पर, एफ टू है। क्या कह रहा है आगे, कह रहा है कि what is the load lifted by the larger piston, ये लार्जर पिस्टन जो है कितना लोड लिफ्ट कर सकता है when 50 newton is placed on the smaller piston. जब हमने इसके ऊपर कितना लोड लगाया, इसके ऊपर हमने थोड़ा सा लोड लगाया, स्मॉल डब्ल्यू लिख लेते हैं, इसको मान लिया हमने कितना, एफ वन मान लिया, कितना मान लिया, एफ वन। इस वाला जो बड़े वाला पिस्टन है इसका एरिया कितना मान लीजिए ए टू, और इसका एरिया मान लीजिए कितना है, ए वन है। ठीक है जी, मैं रिपीट कर दूं एक बार, यहाँ पर मैं रिपीट कर देता हूँ। जो छोटे वाला पिस्टन है उसका डायमीटर डी वन है, एरिया ए वन है और फोर्स कितना है एफ वन, और एफ वन की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी, 50 न्यूटन आपको दे रखी है। जो बड़े वाला पिस्टन है उसका डायमीटर डी टू है, एरिया ए टू है और इसका जो लोड कितना लिफ्ट करेगा, जो हमने मान लिया फोर्स कितना हो जाएगा इसका एफ टू, जो कि हमको वैल्यू कैलकुलेट करनी है। What is the load lifted by the larger piston, ये एफ टू की वैल्यू हमको बतानी है। तो भाई आप सभी जान रहे होते हैं, क्या जान रहे होते हैं आप सभी लोग Pascal's Law के बारे में। यहाँ तो Pascal's Law लगाएंगे हम कि भाई यहाँ पर कितना प्रेशर होगा P2 और यहाँ पर कितना प्रेशर होगा P1, और दोनों का जो प्रेशर होगा दोनों तरफ, भाई Pascal's Law ने क्या बताया कि हर जगह जो प्रेशर की इंटेंसिटी है वो क्या रहेगी, सेम रहने वाली है। तो P2 is equal to कितना हो जाएगा P1, और P2 क्या हो जाएगा आपका F2 upon F1 is equal to sorry F2 upon A2 क्या हो जाएगा, मैं दोबारा से लिख देता हूँ। P2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सेकेंड इसको थोड़ा सा पेन चेंज कर लेते हैं, ये ज़्यादा एरिया घेर रहा है। तो P2 कितना हो जाएगा आपका F2 upon A2 that is equal to P1 F1 upon A1। F2 की वैल्यू आपको यहाँ से पता करनी है, तो F2 कितना हो जाएगा बच्चे, that is equal to A2 upon A1। आप चाहे ना पहले वीडियो को पॉज कर लें एक बार और खुद से सॉल्व कर लें, है ना, उसके बाद सॉल्यूशन देखें कि आपका सही है या गलत है। तो यहाँ से F2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये A2 upon A1 into F1। चलिए वैल्यू पुट कर दीजिए, F2 की वैल्यू फाइंड कर लेंगे हम यहाँ से। A2 कितना होगा, अच्छा A2 नहीं पता है आपको, लेकिन आपको क्या पता है, डायमीटर पता है। आपको एरिया अगर नहीं पता, डायमीटर पता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको D1 पता है तो A1 हो जाएगा आपका pi by four D one square या पाई आर स्क्वायर, इसी तरह से आप लिख सकते हैं। इस तरह से A2 कितना हो जाएगा, pi by four D two square. अगर आपको डायमीटर पता है तो मान लीजिए आपको क्या पता है, ए, ए पता है, डायमीटर पता है तो एरिया पता है। चलिए वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर। ए टू की वैल्यू कितनी होगी, pi by four D two square divided by A one की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से, pi by four D one square into F one. तो यहाँ से आपका ये कैंसिल आउट हो जाएगा, पाई बाई फोर है ना, ये कैंसिल आउट हो जाएगा पाई बाई फोर, ये पाई बाई फोर। तो यहाँ से बच्चे आपको मिलने वाला है एफ टू की वैल्यू। कैलकुलेटर आप यूज कर सकते हैं अपनी कैलकुलेटिंग पावर का इस्तेमाल करते हुए। तो ये हो जाएगा आपका D two upon D one का स्क्वायर इंटू एफ वन।
वैल्यू पुट कर दीजिए जरा, डायमीटर कितना दिया हुआ आपको डी टू की वैल्यू दैट इज सिक्सटी और डी वन कितना है फाइव, तो सिक्सटी डिवाइडेड बाय फाइव का स्क्वायर इंटू एफ वन की वैल्यू कितनी दे रखी है फिफ्टी न्यूटन इंटू क्या कर देंगे फिफ्टी, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ से एफ टू की वैल्यू मिल जाएगी और ये आ जाएगा आपका, कैलकुलेट करेंगे आप लोग इसको, मैं देखता हूँ कितना आ रहा है अपने हिसाब से, मैं इसको कैलकुलेट कर रहा हूँ कैलकुलेटर की हेल्प से, sixty by fifty, sorry sixty by five का स्क्वायर इंटू फिफ्टी, ये आ रहा है seventy two hundred, seventy two hundred newton. कितना आ रहा है सेवेंटी टू हंड्रेड न्यूटन। तो कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा ये, ये इतना लोड लिफ्ट कर पाएगा सेवेंटी टू हंड्रेड, है ना। This load is lifted by larger piston, जो उसने क्वेश्चन के अंदर पूछा था, लार्जर पिस्टन जो है कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा। ये आपका आंसर आ गया यहाँ से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। यहाँ पर देखो इसका डायमीटर आपको दिया था, इसका डी वन छोटे वाले पिस्टन का, बड़े पिस्टन का डायमीटर डी टू दिया था, आपने ए वन ए टू की वैल्यू लिख ली यहाँ से। एफ अब बोला था उसने कि यहाँ पर जो छोटे वाला पिस्टन है यहाँ पर अगर हम 50 न्यूटन का लोड प्लेस करें तो कितना लार्जर पिस्टन जो है कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा, कितना लोड लिफ्ट कर पाएगा एफ टू। हमने माना था एफ टू की वैल्यू कितनी आ गई, हमने Pascal's Law का नियम लगा, Pascal's Law का फॉर्मूला यहाँ पर लगा दिया, तो सेवेंटी टू हंड्रेड न्यूटन को ये लिफ्ट कर पाएगा। तो इस तरह से हमने इस छोटी सी वीडियो में Pascal's Law को समझा कि Pascal's Law क्या होता है, उसका स्टेटमेंट क्या होता है। लास्ट टाइम ये टू मार्क्स में आया था और न्यूमेरिकल नहीं आया था लास्ट टाइम, उम्मीद है कि इस बार हो सकता है न्यूमेरिकल भी आ जाए। तो ये आप लोगों ने न्यूमेरिकल भी यहाँ पर इजीली कर लिया है। तो अगर आपको लगता है कि ये वीडियो यूज़फुल है तो आप वीडियो को लाइक करके, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू, अपना ख्याल रखिए, ठंड हो रही है, है ना, तो आप लोग अपना ध्यान रखें। Thank you so much.